Hello everybody, welcome to Ashish Singh lectures. I am Madiha Khan, your friend who is here to help you with your English language. तो आज की क्लास में हम हमारा नया चैप्टर स्टार्ट करें जिसका नाम है madam rides the bus. ठीक है, हमने चैप्टर पढ़ा था एक छोटी सी लड़की के बारे में जिसका नाम क्या था, वल्ली, जिसे बहुत ज़्यादा इच्छा थी बस में ट्रैवल करने की और वो फाइनली ट्रैवल कर भी लेती है ना। तो एक छोटा सा ओवरव्यू पढ़ लो जिससे आपको पूरा चैप्टर याद हो जाएगा। The lesson is about an 8-year-old girl named Valli who did not have friends to play with, and so she would spend her time by looking at the outside affairs going on the street. एक छोटी सी लड़की, 8 साल की लड़की के बारे में है ये चैप्टर, जिसका नाम क्या था, वल्ली, जिसके दोस्त नहीं थे, मतलब दोस्त थे लेकिन इतने कोई क्लोज फ्रेंड्स नहीं थे। तो वो अपना ज़्यादातर टाइम कैसे स्पेंड करती थी, बाहर सड़कों पर देखकर। Her favourite part was to look at the bus that passed by her village every hour. सबसे ज़्यादा मज़ा उसको किस चीज़ में आता था, उसका टाइम पास करने का तरीका क्या था, जब वो बाहर से बसेस आती जाती देखती थी तो उसे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आता था। It gave her endless joy to look at the new set of passengers each time the bus crossed by. ठीक है, अब उसको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता था जब वो देखती थी कि हर बार बस में अलग-अलग लोग होते थे, अलग-अलग पैसेंजर्स होते थे। Gradually, even she wished to travel by bus. Soon the wish turned into a desire and therefore she made it her mission to fulfill it. अब धीरे-धीरे उसको भी इच्छा होने लग गई थी। अब वो धीरे-धीरे वो जो विश थी वो इतनी ज़्यादा तीव्र इच्छा में बदल गई थी कि बस अब तो जो है मुझे बस में ट्रैवल करना ही है, और फिर वो प्लान बनाती है उसको पूरा करने का। She started listening to the conversation between her neighbors who frequently traveled by the bus and in the process would ask a few careful questions here and there to collect more information. अब वो क्या करती थी, जो उसके पड़ोस के लोग थे जो ट्रैवल करते थे बस में ज़्यादा, वो उनकी कॉन्वर्जेशन सुनती थी, उनकी बातचीत सुनती थी और बीच-बीच में छोटे-मोटे से क्वेश्चंस भी पूछ लेती थी इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करने के लिए। Just like this, she knew that the town is 6 miles away from her village and it took the bus 45 minutes to travel one side. ठीक है, ऐसे ही उसको ये पता चला कि जो टाउन है वो 6 मील दूर है उसके गांव से और 45 मिनट लगते हैं एक तरफ जाने में। One sided fare was 30 पैसे, making it 60 for a back and forth ride. एक तरफ का किराया कितना था, 30 पैसे, और दोनों तरफ आने जाने का कितना हो गया था, 60 पैसे। Therefore, she started planning and replanning so that she could sneak out during her mother's afternoon nap and come back without her knowing anything. ठीक है, इस तरीके से फिर उसने प्लानिंग करी, बार-बार चीज़ें रीप्लान करी कि भाई वो जो है जब उसकी मदर सोती है दोपहर के टाइम, उस वक्त वो बाहर निकल जाएगी और उनके जागने से पहले ही वो वापस आ जाएगी।
She needed to save the money, which was not easy as she had to resist the temptation of candy, peppermint and merry-go-round. Finally, she saved enough money and one fine day, the brave 8-year-old took the bus during its not very busy hours. अब उसको इसके लिए पैसे सेव करने थे और पैसे सेव करना ऑब्वियसली एक 8 साल की बच्ची के लिए काफ़ी डिफिकल्ट था क्योंकि मेला था, वो मेले में झूला भी झूलना चाहती थी, टॉफ़ीज़ भी खाना चाहती थी, लेकिन उसने सारी चीज़ों को रेजिस्ट किया और अपने 60 पैसे बचाए और एक दिन बड़ी बहादुरी से बस की ट्रैवल कर भी ली। She refuse to take any help from the conductor और fellow passengers. It was an amusing sight for everyone to see such a small girl all alone acting like an adult. अब वो किसी की भी मदद नहीं लेना चाहती थी, ना तो वहाँ पे जो और पैसेंजर्स थे उनकी, ना ही, अ, जो कंडक्टर था उसकी, और सारे लोग काफ़ी आश्चर्यचकित हो गए थे उसको अकेला बस में ट्रैवल करते हुए देखकर। The conductor was of the joking sort and thus referred to Valli as a grown-up madam. जो कंडक्टर था वो काफ़ी मजाकिया किस्म का इंसान था, तो इसलिए जब उसने देखा कि वल्ली बड़ों की तरह बिहेव कर रही है तो उसको वो क्या बुलाता था, madam. Short-heighted Valli would stand on her seat to be able to see clearly from the window while everyone advised her to sit for her own safety. अब क्योंकि छोटी सी थी, उसको विंडो से बाहर इतना दिखता नहीं था, तो वो खड़ी हो गई थी सीट पर बाहर देखने के लिए, और जो लोग थे ऑब्वियसली सब उसको मना ही करेंगे क्योंकि सीट से वो गिर सकती थी। Each time someone would poke their nose in her business, Valli would get annoyed as she did not consider herself a child. अब कोई भी उसके बीच में नाक लाता, मतलब उसको कुछ भी बोलता तो वल्ली को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता क्योंकि वल्ली खुद को एक बच्चा नहीं मानती थी। She did not want to be friends with any elderly lady who was worried about her because she thought she was not socially capable enough. वो जो उसके पास एक बूढ़ी औरत आके बैठती हैं जो उसको एडवाइस दे रही होती हैं, वो उनकी एडवाइस भी नहीं मानती और उनसे दोस्ती भी नहीं करना चाहती क्योंकि उसको देखकर ऐसा लगता है उसे कि ये सोशली है ही नहीं capable. She enjoyed seeing what was going on outside, and the sight of a running cow in the middle of a road was abruptly a funny scenario for her. वो सब कुछ देखना चाहती थी बाहर और फिर उसको एक बाहर भागती हुई काउ दिखती है जो उसको काफ़ी ज़्यादा फनी लगता है। Upon reaching the town, she refused to get down the bus because she was too afraid to do so alone. अब जब वो टाउन पहुँच जाते हैं तो वो बस से नीचे उतरने को मना कर देती है क्योंकि अंदर ही अंदर उसको डर लग रहा होता है। While returning, she carried extreme enthusiasm until she saw a cow lying lifeless on the road. अब वो जब वापस आ रही होती है तो भी उसको सेम एक्साइटमेंट हो रहा होता है सब चीज़ों को देखने का, बट जैसे ही वो जो काउ पहले भाग रही होती है उसको वो मरा हुआ देख लेती है, उसका सारा एंथुजियाज्म खत्म हो जाता है। It was the same cow that was so joyous previously. Valli got terrified at the fact that how a creature so full of life can instantly turn into something horrible. Valli काफ़ी ज़्यादा डर जाती है ये सोचकर कि अभी तो जस्ट ये जो काउ थी ये बिल्कुल फुल ऑफ लाइफ थी और सडनली अब ये कैसा बिल्कुल हॉरिबल सा सीन लग रहा था।
Valli affirmed. She sat down silently for the rest of the journey और वो बिल्कुल चुपचाप बैठ जाती है बाकी जर्नी के time. Upon reaching home, she found her mother and aunt talking about the endless possibilities in the world outside. जब वो घर पहुँचती तो वो पाती है कि उसकी मदर और उसकी आंटी जो है बात कर रहे होते हैं कि दुनिया में क्या-क्या चीज़ें हो रही होती हैं, हमें पता भी नहीं चलती है। Valli affirmed to what her mother was saying, leaving both of them astonished. She then justified her reaction by mentioning that she was both of she, uh, sorry, she was casually agreeing to what her mother was saying. Her aunt then referred to Valli as a nose-poking child who acts like a grown-up lady, but only Valli knew what she was referring to because after all, no one knew about her bus journey. आप जो है ये लोग बात कर रहे होते हैं कि हमें पता भी नहीं होता कि कितनी चीज़ें हमारे, अ, अ, पीठ पीछे हो जाती हैं, तो वल्ली उसमें अग्री कर जाती है। फिर उसकी आ-, मदर पूछती भी है तो वो बोलती नहीं ऐसे ही बस मैंने तो बोल दिया। फिर उसकी आंट बोलती है कि ये जो है इसको बहुत शौक है दूसरों की बातों में आने का, जैसे कोई बड़ी लड़की हो। वल्ली कोई जवाब नहीं देती, बस हंसती है क्योंकि उसको ही पता होता है कि वो किस बारे में बात कर रही होती है, जो कि क्या होता है कि भाई हाँ डेफिनेटली आपको पता भी नहीं चला और मैं एक बस की सवारी कर आई। ठीक है, हालाँकि ऐसा नहीं करना चाहिए, इट इज़ वेरी डेंजरस, क्योंकि आज का टाइम नहीं है, आज के लोग इस लायक नहीं हैं कि एक 8 साल की बच्ची अकेले ट्रैवल करे। तो मदर फादर को ध्यान रखना पड़ेगा अपने बच्चों का, अगर वो ऐसी कोई डिज़ायर रखते हैं तो, अगर उन्हें थोड़ा भी इस चीज़ का डाउट होता है तो। क्लियर? ठीक है, इसका हिंदी ट्रांसलेशन देख लो। ये पार्ट वल्ली नाम की एक 8 साल की लड़की के बारे में है जिसके साथ खेलने के लिए दोस्त नहीं थे और इसलिए वह अपना समय सड़क पर चल रहे बाहरी मामलों को देखकर बिताती थी। उसका पसंदीदा कार्य हर घंटे उसके गांव से गुजरने वाली बस को देखना था। हर बार बस के पार करने पर यात्रियों के नए सेट को देखने में उसे असीम आनंद मिलता था। धीरे-धीरे उसकी भी बस से यात्रा करने की इच्छा होने लगी। जल्दी इच्छा ऑब्वियसली एक तीव्र इच्छा में बदल गई और इसीलिए उसने इसे पूरा करने के लिए इसे अपना मिशन बना लिया। उसने अपने पड़ोसियों की बातचीत सुनना शुरू कर दिया जो अक्सर बस से यात्रा करते थे और इस प्रक्रिया में अधिक जानत्री, जानकारी एकत्र करने के लिए यहाँ और वहाँ कुछ सावधानी पूर्वक प्रश्न पूछते थे। ऐसे ही वह जानती थी कि शहर उसके गांव से 6 मील दूर है और बस को एक तरफ जाने में 45 मिनट का समय लगा। एक तरफा किराया 30 पैसे था, जिससे आगे और पीछे की सवारी के लिए ये 60 हो गया, मतलब आने जाने के लिए, ठीक है, बैक एंड फोर्थ आने जाने के लिए। इसलिए उसने योजना बनाना शुरू कर दिया ताकि वह अपनी माँ की दोपहर की झपकी के दौरान चुपके से बाहर निकल सके और उनके बिना कुछ जाने वापस आ सके। उसे पैसे बचाने की ज़रूरत थी, जो आसान नहीं था क्योंकि उसे कैंडी, पेपरमिंट और मैरी गो राउंड के प्रलोभन को विरोध करना पड़ा था। अंत में उसने पर्याप्त पैसे बचा लिए और एक अच्छा दिन निश्चित करके इस 8 वर्षीय बहादुर लड़की ने बस की सवारी की। उसे ने कंडक्टर या साथी यात्रियों की कोई मदद लेने से इनकार कर दिया।
इतनी छोटी लड़की को अकेले एक वयस्क की तरह अभिनय करते देखना सभी के लिए एक मनोरंजक दृश्य था। कंडक्टर मजाकिया किस्म का था और इस प्रकार वल्ली को एक वयस्क मैडम के रूप में संदर्भित किया। छोटी कद की वल्ली खिड़की से स्पष्ट रूप से देखने के लिए अपनी सीट पर खड़ी हो जाती, जबकि सभी ने उसे अपनी सुरक्षा के लिए बैठने की सलाह दी। हर बार जब कोई उसे रोकता या टोकता तो वल्ली नाराज हो जाती, क्योंकि वह खुद को बच्चा नहीं मानती थी। वह एक बुजुर्ग महिला से दोस्ती नहीं करना चाहती थी जो उसके बारे में चिंतित थी, क्योंकि उसे लगा कि वह सामाजिक रूप से सक्षम नहीं है। बाहर जो हो रहा था उसे देखकर उसे बहुत अच्छा लगा और सड़क के बीच में एक गाय को दौड़ते हुए देखना उसके लिए अचानक एक मज़ेदार दृश्य था। शहर पहुंचने पर उसने बस से नीचे उतरने से इनकार कर दिया, क्योंकि वह अकेले ऐसा करने से बहुत डरती थी। लौटते समय वह अत्यधिक उत्साह में थी, जब तक कि उसने सड़क पर एक गाय को मृत अवस्था में नहीं देखा। वह यही गाय थी जो पहले इतनी हर्षित थी। वल्ली इस बात से घबरा गई कि इतना इतना जीवन से भरा प्राणी कैसे तुरंत किसी भयानक चीज़ में बदल सकता है। वह बाकी यात्रा के लिए चुपचाप बैठी रही। घर पहुंचने पर उसने अपनी माँ और चाची को बाहर की दुनिया में अनंत संभावनाओं के बारे में बात करते हुए पाया। वल्ली ने पुष्टि की कि उसकी माँ क्या कह रही थी, जिसमें दोनों चकित रह गए। फिर उसने अपनी प्रतिक्रिया को ये कहते हुए उचित ठहराया कि वह अपनी माँ की बात से लापरवाही से सहमत थी। उसकी चाची ने तब वल्ली को एक नाक भौं सिकोड़ने वाली बच्ची के रूप में संदर्भित किया, जो एक वयस्क महिला की तरह व्यवहार करती है। लेकिन केवल वल्ली को ही पता था कि वह क्या कह रही थी, क्योंकि उसकी बस यात्रा के बारे में कोई नहीं जानता था। ठीक है, तो बेसिकली जो हमने समरी ओवरव्यू पढ़ा चैप्टर का, ये उसी का हिंदी ट्रांसलेशन था। इसकी थीम देख लो। The main character Valli is shown to be a curious child. यहाँ पे वल्ली को कैसा दिखाया गया है, एक मतलब जिज्ञासु है ना, चाइल्ड दिखाया गया है। This feature has been highlighted in this story. She gets fascinated by things and her fascination arouses attraction, due to which she undertakes an adventure trip without worrying about the risk and dangers that it involves. ठीक है, तो यहाँ पे मेन थीम क्या है कि वो एक मतलब उसको बहुत क्यूरियोसिटी थी और उसकी क्यूरियोसिटी धीरे धीरे क्या हो गई, एक तीव्र इच्छा में बदल गई कि उसको बस में सवारी करनी है और उसको वो इतना ज़्यादा फोकस कर लेती है उस चीज़ पे कि वो बाकी सारे रिस्क और डेंजर्स भूल जाती है कि इससे क्या-क्या हो सकता है, है ना। तो मतलब इतना भी मतलब आपको नहीं होना चाहिए और पेरेंट्स को ख़ासतौर पर ध्यान रखना चाहिए कि बच्चे में इस तरीके की इच्छाएं ना जाग जाए कि वो बिल्कुल ही बाकी चीज़ें भूल जाए। आप इसके वर्ड मीनिंग्स देखो। क्यूरियस जिज्ञासु, कर्टली संक्षिप्तया, डिस्क्रीट क्वेश्चंस चौकस प्रश्न, ग्ली आनंद, a chit of a girl एक छोटी लड़की, अ स्लैंग एक्सप्रेशन दूरवचन दुर्वचन, एब्सोल्युटली निश्चित रूप से, अनॉयड नाराज, बीटल पान, ब्लाइंड अंधा, बम्प चोट एकदम लग जाना या खाना, कैलकुलेटेड परिकलित, कैनवस चित्रफलक, चैटर बॉक्स जो बहुत ज़्यादा बातें करता है ना, चूइंग चबाना, चाइम्ड इन सुर में सुर मिलाना, क्लैप्ड क्लैप करना, कंसर्न चिंतित, क्रॉल मंदगति, डैम्पनिंग निसरता सा करना, निसत्र साह करना, ठीक है। डिवॉर्ड धुन के साथ पढ़ना, डिसअप्रूवल अस्वीकार, डिस्प्लेस प्रदर्शन, डिथ, डिथ होता है हिंदी में भी डिथ ही कहलाता है, ठीक है। ट्रेवल बेहुदा बात, डम, डम यहाँ पे देखो गूँगे के लिए भी बोला जाता है और डम होता है बेवकूफ़ के लिए भी। इलेबोरेट विस्तृत करना, एंथुजियाज्म उत्सुकता, एक्साइटमेंट उत्साह, एक्सकर्शन पर्यटन, फैसिनेटिंग मतलब ऐसी चीज़ जो बहुत ज़्यादा आपको आकर्षित करे अपनी तरफ, फर्मली मजबूती से, फ्राइटन डरा हुआ, गैलोप्ड सरपट दौड़ना, गैप अंतराल, गेप्ड ताकना, ग्लांस झलक, ग्लीमिंग चमचमाता हुआ, ग्लूड चिपका हुआ, गॉबलिंग अप भकोसना, ग्रेजुअली आहिस्ता आहिस्ता या धीरे धीरे, हैमलेट छोटा गाँव, हॉटिली गुरूर से, हॉन्टेड प्रेतवादित या डरावना, हाईवे बड़ी सड़क, हॉन्क्ड हॉर्न बजाना, हॉरिबल भयानक, इंडक्शन आगमन, इरिटेबली चिड़चिड़ापन, जॉली सॉर्ट, जॉली सॉर्ट मजाकिया, किंडल प्रज्वलित करना, लैंडस्केप परिदृश्य, लोब्स भाग हिस्सा, लॉन्गिंग तीव्र इच्छा, लग्जरियस सुखभोगी, मर्चेंडाइज बिक्री के लिए चीज़ें, मिमिकिंग नकल करना, मिस्ट्री रहस्य, नैप झपकी, नॉडेड सर हिलाना, ऑब्स्टेकल्स बाधाएँ, बाधाएँ, ओवरवेलमिंग बहुत ज़्यादा हावी हो जाना कोई चीज़ या भारी है ना, पेंस्टेकिंग श्रमसाध्य, पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग पैदल वाला जो रास्ता होता है वो, पियर्ड ओवर काबू किया हुआ, पोक्स हर नोज, ठीक है यहाँ पे मतलब पोक्स हर नोज कि भाई नाक घुसाना अपनी किसी बात में, पंच्ड छेद करना, रेल रोड क्रॉसिंग रेल मार्ग पर आगमन, रेटल खड़खड़ाहट, रेपल्सिव घृणोत्पादक, रेजोल्यूटली स्ट्रिप्ड मतलब बिल्कुल तरीके से क्या हो जाना, अस्त व्यस्त हो जाना, स्टिफल्ड, रॉर चीख, स्कार्सली बिखरा हुआ, श्रग्ड घसीटना, स्लैक टाइम निर्बल समय, स्लिप आउट बाहर निकलना, सोशिएबल मिलनसार, स्पेक सूक्ष्म बिंदु, स्पिल ओवर अधिप्लावन प्रभाव, प्रेडिगल फैला हुआ, स्टेयर एकटक देखना, स्टार्टल्ड चौंकना, स्ट्रेच्ड तना हुआ, स्ट्रिप्स धारियाँ, टेम्पटेशन प्रलोभन, थ्रूफेयर मार्ग, थ्रिफ्टली किफ़ायत से, टाइनी छोटा, ट्रैवर्स्ड पार करना, ट्रीट उपचार करना, ट्रेमेंडस अतिबृहत, अगली भद्दा कुरूप, वेरियस विभिन्न, वेंचर्ड आउट बाहर निकलना, विंडशील्ड विंडशील्ड ही होती है, विस्फुली जोर से, ठीक है। अब इसके पहले एनसीईआरटी वाले क्वेश्चन एंड आंसर्स देख लो।
What was Valli's favourite pastime? Valli का फेवरेट पास टाइम क्या था, जो टाइम पास करने के लिए सबसे उसको फेवरेट चीज़ क्या लगती थी? तो Valli's favourite pastime was standing in front doorway of her house and looking at the street outside. वो अपने घर के दरवाजे के बाहर खड़ी हो जाती थी और बाहर सड़क पर क्या चल रहा है वो देखती थी। What was a source of unending joy for Valli? What was her strongest desire? ऐसी क्या चीज़ थी जिससे वल्ली को कभी ना ख़त्म होने वाला आनंद होता था और उसकी सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इच्छा क्या थी? The sight of the bus that travelled between her village and the nearest town filled each time with a new set of passengers was a source of unending joy for Valli. ठीक है, उसको क्या देखना बहुत पसंद था कि जो, अ, लोग हैं उसके गांव से जो पास वाले, अ, शहर जा रहे हैं, फिर वहाँ से दूसरे लोग, हर बार नए चेहरों से बस में दिखते थे, तो वो काफ़ी ज़्यादा उसको मज़ा आता था देखने में। और riding the bus was her strongest desire, बस में जाना उसका सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इच्छा थी। What did Valli find out about the bus journey? How did she find out these details? उसने क्या-क्या डिटेल्स पता लगा ली थी बस जर्नी के बारे में और कैसे लगा ली थी वो बताना है। तो Valli found out that the bus journey to the town took 45 minutes and the one way fare costed 30 पैसे। उसने क्या-क्या पता लगा लिया था कि भाई शहर से टाउन, सॉरी, टा-, विलेज से टाउन जाने में 45 मिनट लगते हैं और एक तरफ का किराया कितना है, 30 पैसे है। She to the conversation between her neighbors and people who regularly she fa-, find out, ठीक है, तो यहाँ पे पहले आप लिख लोगे she found out these details, find ही कर लो। She find out these details to the conversation between her neighbors and people who regularly use the bus and asked a few discreet questions here and there. उसको ये बात कैसे पता चली? उसके पड़ोस में जो लोग बस में ज़्यादातर ट्रैवल करते थे उनकी बातचीत से, और थोड़े बहुत उसने सवाल पूछ के सारी इन्फॉर्मेशन इकट्ठा की थी। What do you think Valli was planning to do? आपको क्या लगता है कि वल्ली क्या करने के लिए प्लान कर रही थी? So the trip to the town took 45 minutes. On reaching town, if she stayed in her seat and paid another 30 paise, she could return home on the same bus. तो वल्ली क्या प्लानिंग कर रही थी कि भाई 45 मिनट लगता है एक टाउन तक जाने में, और अगर मैं अपनी सीट पर बैठी रहूँ, 30 पैसे और पे कर दूँ, तो मैं उसी बस में वापस अपने गांव में रिटर्न आ जाऊंगी।
This meant that she could take the 1 o'clock afternoon bus, reach the town at 1:45 and be back home by about 2:45. तो उसको ये था कि भाई हाँ एक बजे वाली बस लूँगी तो वहाँ एक पैंतालीस पे पहुँच जाऊँगी, उसी बस से दो पैंतालीस पर रिटर्न वापस आ जाऊँगी। On and on went her thoughts as she calculated and recalculated, planned and replanned. ऐसे बार बार वो थॉट चल रहे थे उसके दिमाग में, बार बार वो टाइम कैलकुलेट करती, बार बार वो रीप्लानिंग कर रही थी। Why does the conductor call Valli madam? Conductor Valli को मैडम क्यों बुलाता है? Conductor called Valli madam because she behaved like a woman, क्योंकि वो एक बड़ी औरत की तरह बिहेव कर रही थी इसीलिए। Why does Valli stand up on the seat? What does she see now? Valli अपनी सीट पर खड़ी क्यों हो जाती है और अब वो बाहर क्या देख रही थी? Valli wanted to look outside the bus. She found her view blocked by the canvas blind that covered the lower part of the window. Valli bus से बाहर देखना चाहती थी, लेकिन जो लोअर विंडो वाला हिस्सा था वो कैनवस से कवर्ड था, उसकी वजह से वो ऐसे बाहर नहीं देख पा रही थी। ठीक है। In order to have a better view, she stood up on the seat and peered over the blind. ठीक है, और अगर उसको अच्छा व्यू देखना था इसलिए वो खड़ी हो जाती है और ऐसे खिड़की से बाहर झाँक कर बाहर का व्यू देखने लगती है। She saw a canal, palm trees, grassland, mountains, acres and acres of green fields and the sky. उसको बाहर क्या दिखता है? एक नदी दिखती है, पाम ट्रीज दिखते हैं और माउंटेन्स दिखते हैं और हरे भरे खेत दिखते हैं और आसमान दिखता है। What does Valli tell the elderly man when he calls her a child? ठीक है, वल्ली एल्डरली मैन को क्या कहती है जब वो उसे एक बच्चा बोलते हैं तो? Valli replied, there is nobody here who is a child. She said haughtily, I have paid my 30 paise like everyone else. Valli कहती है यहाँ पर कोई बच्चा बच्चा नहीं है और काफ़ी घमंड के साथ कहती है कि मैंने भी यहाँ पर सबकी तरह 30 पैसे पूरे अपना किराया पे किया है, तो मैं कोई बच्ची नहीं हूँ। Why didn't Valli want to make friends with the elderly woman? जो उसके पास एक बूढ़ी औरत बैठी थी, वल्ली उससे दोस्ती क्यों नहीं करना चाहती थी? Valli found the woman absolutely repulsive, such big holes she had in her earlobes and such ugly earrings in them. वल्ली को जो औरत थी सामने वो काफ़ी ज़्यादा रिपल्सिव लगी, उससे दूर जाना चाहती थी वो, क्योंकि उसके जो कान के छेद हैं वो काफ़ी ज़्यादा बड़े थे और उसमें काफ़ी गंदे तरीके के इयरिंग्स थे। ऑब्वियसली एक बच्चे के लिए कि भाई हाँ आज की न्यू टाइप की थिंग नहीं है तो अगली लगी उसे। And she could smell the betel nut the woman was chewing and see the betel juice that was threatening to spill over her lips at any moment. फिर उसको वो जो पान चबा रही होती है उसकी स्मेल आ रही होती है और उसका जो जूस है सब उसकी लिप्स पर दिख रहा होता है जो कभी भी उसके मुंह से बाहर आ सकता था।
Valli thought, ugh, who could be sociable with sociable with such a person, which means she did not want to be friends with the elderly woman. तो वल्ली जो है अपने दिमाग में सोचती है ऐसे व्यक्ति के साथ कौन ही दोस्ती करना चाहता होगा, जिससे पता चलता है कि वल्ली उनसे दोस्ती नहीं करना चाहती थी। How did Valli save up money for her first journey? Was it easy for her? Valli ने अपने पैसे कैसे बचाए थे बस जर्नी के लिए और क्या ये चीज़ उसके लिए ईजी थी? तो Valli had very painstakingly saved every stray coin that came her way by resisting every temptation to buy peppermints, toys, balloons, etcetera. तो वल्ली ने जितने भी उसके पास कॉइन्स आए थे उनको सबको संभाल कर रखा था और उसने पैसे कैसे बचाए अपने हर प्र-, प्रतिलोभन को रोक कर। It had been very difficult for और ये चीज़ उसके लिए काफ़ी मुश्किल थी। Even at the village fair she resisted the temptation to be on the merry go round. Thus she had been able to save 60 paise for her first bus journey. ठीक है, और उसने जब मेला लगा तो वो झूले पर भी नहीं बैठी, है ना, झूले पर नहीं बैठी और फिर इस तरीके से उसने जो है कितने 60 पैसे बचाए अपनी पहली बस की यात्रा करने के लिए। तो ऐसे आपको पूरा लिखना है, ठीक है। What did Valli see on her way that made her laugh? Valli अब जब जा रही थी बस में तो उसने ऐसा क्या देखा जिसने उसे काफ़ी ज़्यादा हंसाया? तो a young cow tail high in the air was running very fast right in the middle of the road right in front of the bus. एक गाय का बछड़ा ऐसे अपनी पूंछ पूरी ऊपर करके रोड के बीच में भाग रहा था बिल्कुल बस के सामने। The bus slowed to a crawl and the driver sounded his horn loudly again and again. अब बस जो है वो बिल्कुल धीमी हो गई थी और जो ड्राइवर था वो बार-बार हॉर्न बजा रहा था कि गाय का बच्चा हटे। But the more he honked, the more frightened the animal became and the faster it galloped. ठीक है, लेकिन जितना ही ड्राइवर हॉर्न बजाता वो जानवर उतना ही डर जाता और उतना ही तेज तेज जो है वो सर पर दौड़ने लगता। Always right in front of the bus, और हमेशा बस के बिल्कुल सामने ही दौड़ रहा था वो। This all seemed very funny to Valli and she laughed and laughed till there were tears in her eyes. ये चीज़ वल्ली को काफ़ी फनी लगी और वो इतना हंसी इतना हंसी कि उसकी आंखों से पानी आने लग गया। Why didn't she get off the bus at the bus station? वो बस स्टेशन पर क्यों नहीं उतरती बस से? Valli just wanted to have a bus ride. She took another 30 paise from her pocket and handed the coins to the conductor to go back to her home. Valli को सिर्फ बस की यात्रा करनी थी, उसे कहीं नहीं उतरना था, तो उसने हाथों हाथ अगले 30 पैसे कंडक्टर के हाथ में रखे और बोला कि भाई रिटर्न चलो। Why didn't Valli want to go to the stall and have a drink? What does this tell you about her? Valli जो है वो स्टॉल पर उतरकर कोई कोल्ड ड्रिंक क्यों नहीं लेना चाहती थी और इससे आप उसके बारे में क्या जानते हो? Valli had saved only 60 paise for the trip. उसके पास सिर्फ 60 पैसे थे इस ट्रिप के लिए। She didn't want to waste any money on the as she had to come back by the same bus at any cost. This shows that she was a very smart and well-mannered girl. उसने सिर्फ 60 पैसे बचाए थे जो उसके सिर्फ किराए में आ सकते थे और वो अपने पैसे खर्च नहीं करना चाहती थी क्योंकि उसे किसी ना किसी तरीके से तो वापस आना ही था। तो इससे ये पता चलता है कि वो काफ़ी वेल मैनर्ड, काफ़ी स्मार्ट और काफ़ी, अ, मतलब रेजिस्ट करने वाली लड़की है। ठीक है, इस तरीके से आंसर आपको देना है। थिंकिंग अबाउट द टेक्स्ट वाले देखो, What was Valli's deepest desire? Find the words and phrases in the story that tell you this. Valli का सबसे डीपेस्ट डिज़ायर या स्ट्रॉन्ग डिज़ायर क्या था और चैप्टर में कौन से वर्ड्स या फ्रेजेस आपको ये बात बताते हैं। तो Valli's deepest desire was to go on a bus ride. उसका डीपेस्ट डिज़ायर क्या था कि उसको एक बस राइड करनी है। The words and phrases in the story that tells this are, अब इस स्टोरी में कौन-कौन से वर्ड्स और फ्रेजेस है जो हमें ये बताते हैं। Source of unending joy, stare wistfully and kindle in her longings, dreams and hopes. ये कुछ वर्ड्स हैं जो हमें दर्शाते हैं कि उसको बस राइड करने की कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग उसकी इच्छा थी। How did Valli plan her bus ride? What did she found out, find out about the bus and how did she save up the fare? ठीक है, वल्ली ने अपनी बस राइड कैसे प्लान की वो बताना है, फिर बताना है कि उसने डिटेल्स कैसे फाइंड आउट की, फिर बताना है उसने पैसे कैसे बचाए। मतलब जो क्वेश्चन हमने अलग-अलग देखे उनके सारे आंसर्स आपको यहाँ मिला के लिख देने हैं। Over many days and months, Valli listened carefully to conversations between her neighbors and the people who regularly used the bus and asked a few discreet questions here and there. ठीक है, काफ़ी दिनों महीनों तक वल्ली ने लोगों के कॉन्वर्जेशन सुने जो बस यूज़ करते थे और वो ऐसे बीच में छोटे-मोटे क्वेश्चंस भी पूछ लेती थी। She came to know that the town was 6 miles, miles from her village. The bus fare was 30 paise and the bus trip took 45 minutes. उसको क्या-क्या मालूम चला कि गांव से टाउन कितना दूर है, 6 मील दूर है, बस का किराया 30 पैसे एक तरफ का और बस एक तरफ का टाइम कितना लेती है जाने में, 45 minute. She also thought that if she stayed in the bus and came back by the sa-, same bus, it would only cost her 60 पैसे। ठीक है, उसने ये भी सोचा कि अगर वो बस में ही बैठे और उसी सेम बस से वापस आ जाएगी तो उसको टोटल कितने पैसे लगेंगे, 60 पैसे। She painstaking saved each and every penny she got, resisting all temptation to buy peppermints, toys, etc. and even a ride on the merry-go-round at the village annual fair so as to save 60 पैसे। उसके बाद जितने भी पैसे आते वो इकट्ठा करती, उसने सारी की सारी अपनी टेम्पटेशंस मार दी थी। ना तो उसने पेपरमिंट कैंडीज खरीदी, ना उसने कोई टॉयज़ खरीदे, इवन जो फेयर लगता था उनके गांव में साल में एक बार, उसमें भी नहीं बैठी वो, और ऐसे वो 60 पैसे जमा कर पाती है। It was a secret trip which she had planned without the knowledge of her parents. ये एक सीक्रेट ट्रिप थी जो उसके पेरेंट्स को बिल्कुल मालूम ही नहीं था जिसके बारे में। ठीक है।
Find the lines in the text which tell you that Valli was enjoying her ride on the bus. अब चैप्टर में कौन-कौन सी ऐसी लाइन्स है जो ये बता रहे हैं कि वल्ली अपनी राइड एंजॉय कर रही थी। The following lines from the text tell us about it. अब ये कुछ लाइन्स है, कौन-कौन सी है? She saw so many things on her way, a canal, a palm tree, sorry, ca-, canal, palm trees, grassland, distant mountains. Oh, it was all so wonderful. That's what she felt. ठीक है, अब यहाँ पे सब जो टेक्स्ट में हमने देखा वही लिखा है कि भाई उसने अपने जर्नी में बहुत सारी चीज़ें देखी, एक छोटी नदी देखी, ट्रीज देखे, ग्रासलैंड्स देखे, दूर पहाड़ देखे, है ना, और ये सब काफ़ी सुंदर है। Sometimes the bus seemed on the point of gobbling up another vehicle that was coming towards them or a pedestrian crossing the road. कभी-कभी तो ऐसा लगता था कि बस जो है, जो छोटे-छोटे, अ, जो उसके सामने व्हीकल्स आ रहे हैं उनको खा जाती थी। Somehow it passed smoothly, leaving all obstacles behind, and then she saw a cow running very fast in front of the bus. This all seemed very funny to Valli too. And she laughed and laughed till tears flowed from her eyes. तो ये टेक्स्ट में से सारा का सारा लिया हुआ है, आपको यही लिखना है। अगर क्वेश्चन आ जाए तीन लाइनें भी लिखोगे तो इनफ है, ठीक है। चलो, Why does Valli refuse to look out of the window on her way back? अब जब आते वक्त, घर आते वक्त वल्ली जो है क्यों बाहर नहीं देखना चाहती थी वो बताना है। Valli refused to look out of the window on her way back as she saw the dead body of the cow who was running towards the bus when she was going to town. This made her sad and frit-, frightened. ठीक है, वल्ली जो है विंडो से बाहर नहीं देखना चाहती थी क्योंकि उसने उस मरी हुई गाय को देख लिया था जो कुछ क्षण पहले काफ़ी ज़्यादा फुल ऑफ लाइफ थी और इसकी वजह से वो काफ़ी सैड और डर गई थी, इसलिए अब वो विंडो से बाहर देखना नहीं चाहती थी। What does Valli mean when she says, I was just agreeing with what you said about things happening without our knowledge? Valli, इसका क्या मतलब था जब वल्ली अपनी मदर से कहती कि कुछ नहीं, मैं तो बस आपके साथ सहमत हो रही थी कि बहुत सी चीज़ें इस दुनिया में जो बिना किसी के जाने हो जाती हैं। While making this statement, Valli was trying to hide the fact about her bus ride. She was also feeling elated at making a successful attempt at her plan. तो इस स्टेटमेंट से वल्ली जो है वो ये फैक्ट छुपा रही थी कि वो एक बस राइड कर रही थी आपकी नॉलेज के बगैर अपने पेरेंट्स की, और वो काफ़ी ज़्यादा जो है खुश थी कि उसने बिना किसी प्रॉब्लम के अपना मिशन अकम्प्लिश कर लिया था। ठीक है। The author describes the things that Valli sees from an 8-year-old points of view. Point of view. Can you find evidence from the text for this statement? Author ने चीज़ें ऐसे ही डिस्क्राइब की हैं जैसे कि एक 8 साल की बच्ची के नज़रिए से होती हैं। ठीक है, तो अब ऐसे आपको एविडेंस देने हैं इस चीज़ के। तो yes, for example when the author says she was fascinated by the bus and watching the bus fill with a new set of people each time was a source of unending joy for her. ठीक है, जैसे कि भाई ऑथर ये बताते हैं कि वो काफ़ी ज़्यादा आकर्षित थी इस चीज़ के कि बस जो है वो आती जाती थी और उसमें हर बार नए चेहरे उसे देखते थे, दिखते थे, तो ये काफ़ी ज़्यादा उसको मज़े वाला लगता था। When the author describes the bus, he intentionally stresses on the color and look of a new bus like silver because a child is attracted towards color. जब ऑथर बस को डिस्क्राइब कर रहे होते हैं तो वो उसके कलर को इसलिए डिस्क्राइब करते हैं क्योंकि एक छोटा बच्चा सबसे पहले कलर ही नोटिस करेगा और उससे ही आकर्षित होता है। The seats were soft and luxurious. The description that the author gives when Valli looked outside are also typical of a 8-year-old. अब जब वो विंडो से बाहर देखती है, उसका जो डिस्क्रिप्शन ऑथर ने दिया है वो भी एक 8 साल के बच्चे के लिए ही है, क्योंकि हमें तो पता है हाँ बाहर बाहर ब्लू स्काई है, हमें सारी चीज़ें पता है, तो एक बच्चे के हिसाब से उन्होंने डिस्क्राइब किया। Blue sky, acres and acres of green field show the enthusiasm of a child. A cow running in front of the bus fascinated the child, whereas the sight of dead cow brought tears in her eyes and she refused to look outside the window on her return journey. तो ये सारी चीज़ें इस चीज़ का एविडेंस है कि ऑथर ने जो पूरी चैप्टर जो स्टोरी लिखी है वो एक 8 साल के बच्चे के नज़रिए से लिखी है। ठीक है, अब इसके जो हैं, अ, एमसीक्यूज देख लो आप। ठीक है, अब यहाँ से हमारे पीवाईक्यू शुरू हो रहे हैं और इसके I guess extract based नहीं आए हुए हैं। ठीक है, तो इसके एमसीक्यूज देखो। What amused Valli the most, ठीक है, वल्ली को सबसे ज़्यादा क्या चीज़ ने अम्यूज किया, क्या था, क्या बफेलो थी या फिर लोग थे जो र-, भाग रहे थे बस के सामने, या एक डॉग भाग रहा था, तो क्या था, the sight of a cow running in front of the bus, इसने उसको सबसे ज़्यादा उत्साहित किया था। What did Valli do one fine spring day, Valli ने एक दिन क्या किया, caught the bus to the town, caught the bus to the village, caught the car to the town, caught the car to the village. तो उसने क्या किया था, एक बस पकड़ी थी जो कहाँ जा रही थी, town. What did Valli wish, Valli की इच्छा क्या थी, बस राइड करने की थी। What was her favourite pastime, उसका सबसे फेवरेट टाइम पास क्या था, to stand at the front doorway and look into the street, सामने फ्रंट डोर पे खड़े होकर स्ट्रीट्स को देखना, ठीक है, सामने फ्रंट डोर पर खड़े होके पैसेंजर्स को देखना, सामने बैक डोर पर खड़े होके पैसेंजर्स को देखना। तो उसको सबसे ज़्यादा उसका फेवरेट पास टाइम हमने जो सबसे पहला देखा वो क्या था, स्ट्रीट देखना। What was the most fascinating scene for Valli in the street, Valli को सबसे ज़्यादा फैसिनेटिंग क्या लगता था सड़क पर देखना? The bus with a new set of curtains every time, bus जिसमें हर बार नए पर्दे लगे होते थे, या बस जिसमें हर बार नए यात्री होते थे, या बस जिसमें हर बार नया ड्राइवर होता था, या बस जिसमें नया कंडक्टर होता था हर बार। तो उसको क्या फैसिनेटिंग लगता था, हर बार नए यात्रियों को देखना।
What can you tell about the conductor from the text? ठीक है, जो चैप्टर हमने पढ़ा उससे आप कंडक्टर के बारे में क्या बता सकते हो? He was funny, वो मजाकिया था। He was grumpy, वो मूडी था। He was quiet, वो शांत था। या ऑल ऑफ द अबव। तो हमने क्या देखा था कि वो जॉली सॉर्ट का था, मतलब फनी था, मजाकिया था। Valli would stare wistfully at the people who got on or off the bus. What is the meaning of wistfully? देखो विस्टफुली का मतलब क्या हुआ ये बताना है कि वल्ली जो है लोगों को विस्टफुली होकर देखती थी जो बस से उतरते थे या चढ़ते थे। तो विस्टफुली क्या हुआ? केयरफुली, है ना। What saddened Valli? वल्ली किस बात से सैड हो गई थी? जब उसने डेड काउ देखी थी, मरी हुई गाय देख ली थी। What does it tell you about Valli when she refused to accept the conductor's treat? ठीक है, आपको वल्ली के बारे में क्या पता चला या क्या लगता है जब वो रिफ्यूज़ कर देती है कंडक्टर की ट्रीट को? मतलब जब कंडक्टर उसको कहता है कि चलो मैं तुम्हें कोई कोल्ड ड्रिंक या जूस पिला देता हूँ, तो इससे पता चलता है कि वो क्या थी, रिस्पॉन्सिबल थी। What made her laugh on her journey? जब जाते टाइम उसको क्या चीज़ थी जो काफ़ी ज़्यादा हंसी दिला रही थी? The sight of a running cow. What did she have to resist on village fair day to save for the ride? उसको क्या चीज़ को रेजिस्ट करना पड़ा जब मेला लगा था अपने पैसे बचाने के लिए? तो क्या था? मैरी गो राउंड, जो ऐसा गोल वाला झूला होता है ना वो। Why did Valli find the woman repulsive? जो एल्डरली वुमन उसके पास बैठी थी, वल्ली को वो रिपल्सिव क्यों लग रही थी? She had large piercing in her ears. She wore ugly earrings. She was chewing betel nut which could spill out any moment. तो तीनों ही चीज़ें थी। उसके कान के छेद बहुत बड़े थे, उसमें उसने भद्दे से इयरिंग्स पहन रखे थे और वो पान चबा रही थी जो उसके मुंह से कभी भी बाहर आ सकता था। तो all of the above. What did the old man say to Valli that annoyed her? जो ओल्ड मैन था वो वल्ली को क्या बोल देता है जिसकी वजह से वल्ली चिड़चिड़ी हो जाती है? He shouted at her, वो उस पर चिल्ला देता है। He asked why she is alone, वो उससे पूछता है कि तुम अकेली क्यों हो। He merely asked her to sit, वो उसको बैठने को बोलता है ताकि उसको चोट ना लगे। तो वो क्या करता है, उसको बैठने को बोलता है कि तुम्हें चोट लग जाएगी, इसीलिए वन्नी वल्ली अनॉय हो जाती है। How did she pick up small details about the bus journey? ठीक है, वो जो है बस जर्नी के बारे में जो डिटेल्स है वो कैसे पता लगाती है? लोगों की बातें सुनकर, क्वेश्चन पूछकर, ऑल ऑफ द अबव या नन ऑफ द अबव। तो दोनों चीज़ों से पता लगाती है, तो all of the above. Who is the author of the lesson Madam Rides the Bus? Madam Rides the Bus के ऑथर कौन है? बार बार बोलती हूँ इंपॉर्टेंट है ऑथर, इसीलिए बोलती हूँ, वल्लिकन आनंद थे। ठीक है, इस तरीके से आपको एमसीक्यूज करने हैं। आप इसके क्वेश्चन एंड आंसर्स देख लो, PYQs। What kind of a person was Valli? Valli, Valli किस तरीके की इंसान थी आपको ये बताना है।
तो Valli was a curious, keen observer who had strong will power and determination. तो हमने जो टेक्स्ट पढ़ा उससे हमने देखा कि वल्ली काफ़ी जिज्ञासु लड़की थी जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा डिटर्मिनेशन थी, वो जो भी इच्छा थी उसकी पूरी करने की। She was bold and brave, वो काफ़ी ज़्यादा बहादुर थी। She had immense self confidence and wanted to do everything on her own. उसमें काफ़ी ज़्यादा आत्मविश्वास था और वो सारी चीज़ें खुद से करना चाहती थी। She was innocent, highly sensitive, intelligent and was a very careful planner. वो मासूम भी थी, सेंसिटिव भी थी, लेकिन साथ में इंटेलिजेंट भी थी और साथ में उसने सारी चीज़ें बहुत सटीकता से केयरफुली प्लान की थी। Valli's favorite pastime was to stand in the front doorway of her house and watch the happenings of the street. उसका टाइम पास का सबसे फेवरेट चीज़ क्या थी? अपने घर के मेन डोर पे खड़े होकर बाहर सड़क पर चीज़ें देखना। What did Valli do after she got into the bus? जब वो बस में बैठ जाती है तो वल्ली क्या करती है? She got into the bus and she looked at everything very thoroughly. जब वो बस में घुसती है तो वो हर चीज़ को देख रही होती है, मतलब सब अपने अंदर ढाल रही होती है जो भी उसे दिख रहा होता है। When she looked outside, she found her view cut off by the canvas blind that covered the lower part of her window. जब वो विंडो से बाहर देखने के लिए मुंह निकालती है तो वो देखती है कि क-, कैनवस ब्लाइंड से नीचे वाला हिस्सा कवर है। So she stood upon the seat and peered over the blind. तो वो सीट पर खड़े होकर बाहर झांकती है। Why did Valli want to ride on the bus? Valli बस में क्यों ट्रैवल करना चाहती थी? Valli used to watch, used to watch the bus on its hourly rounds through her street every day. क्योंकि वल्ली, वल्ली जो है वो रोज़ बस को आते जाते देखती थी। The sight of the bus filled with new passengers every time gave her unending joy. अब उसमें हर बार नए चेहरे, नए पैसेंजर्स देखने से उसको, उसको ऐसा जॉय मिलता था जो कभी ख़त्म नहीं होता था, मतलब वो कभी उससे बोर नहीं होती थी। She was curious and wished to ride it once, so she wanted to ride on the bus to enjoy it. और इसलिए वो काफ़ी क्यूरियस थी उस चीज़ को जानने के लिए कि कैसा फील होता है, इसलिए वो खुद भी बस को राइड, मतलब बस की राइड करना चाहती थी और उसको एंजॉय करना चाहती थी। How did Valli plan for her first journey? देखो ये NCERT में भी आया हुआ क्वेश्चन कि वल्ली अपनी पहली जर्नी कैसे प्लान करती है। Valli made careful and painstaking plans for her first journey. ठीक है, काफ़ी केयरफुली वो प्लानिंग करती है। She saved every penny, cut down on her expenses and resisted all the temptations to save 60 पैसे फॉर द फेयर। ठीक है, उसके बाद जो भी पैसे आते वो सेव करती, जितने भी उसको प्रतिलोभन थे वो सबको रेजिस्ट करती और ऐसे उसने 60 पैसे इकट्ठा कर लिए थे किराए के लिए। She gathered the information from the passengers and neighbours. उसने सारी की सारी जो है इंफॉर्मेशन इकट्ठा की यात्रियों से और पड़ोसियों से। She calculated the time required and chose afternoon as her mother's mother would take a nap during that time. उसने पूरा टाइम कैलकुलेट किया और उसने वही टाइम चूज़ किया जब उसकी मदर दोपहर की नींद लेती थी। All this shows that she was a meticulous planner, planner. और इससे यही दिखता है कि वो काफ़ी इंटेलिजेंट और काफ़ी केयरफुल प्लानर थी।
How did Valli arrange for her bus fare? ठीक है, वल्ली ने अपने बस, बस के पैसे किस तरीके से अरेंज किए, या क्वेश्चन ऐसे आ सकता है how did Valli save money to travel by bus, उसने पैसे कैसे बचाए बस से ट्रैवल करने के लिए। Ncert में भी यही सेम क्वेश्चन है। Valli arrange for her bus fare meticulously for her first journey outside the village. वो काफ़ी किफ़ायती तरीके से अपना पैसे बचाती है। वल्ली नीडेड 60 पैसे for the two way fare of the bus. उसको 60 पैसे की नीड होती है आने जाने के लिए, बस से ट्रैवल करने के लिए। She needed some knowledge and ample time. उसको नॉलेज की भी ज़रूरत थी, चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन की भी ज़रूरत थी और टाइम भी सही होना चाहिए था। She saved the money herself, collected the information from the passengers and utilized the time for her mother's nap for it. ठीक है, वो पैसे खुद कलेक्ट करती है, फिर इंफॉर्मेशन भी गैदर करती है लोगों से, और फिर उसके बाद वो टाइम भी ऐसा चूज़ करती है जब उसकी मदर सो रही होती है ताकि किसी को पता ही ना चले। Never mind, she said, I can get on by myself. You do not have to help me, said Valli to the conductor. ठीक है, वल्ली कहती कोई बात नहीं, मैं खुद से बस में चढ़ सकती हूँ, आपको मेरी मदद करने की ज़रूरत नहीं है। She so, shows extraordinary courage in making the bus journey all alone. वो इससे जो है काफ़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी असाधारण साहस दिखाती है कि वो अकेले ट्रैवल कर रही होती है। Taking inspiration from Valli's character, write how ability and courage to take risks are essential to fulfill one's dream. इस एग्जाम्पल को अपनी इंस्पिरेशन बनाकर ये आपको लिखना है कि कैसे आपकी एबिलिटी और साहस जो है वो इम्पॉर्टेंट है अपने ड्रीम्स पूरे करने के लिए। या फिर क्वेश्चन ऐसे आ सकता है, Valli shows extraordinary courage in taking a bus journey all alone, explain how ability and courage are essential to fulfil one's dream. या फिर क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि age is not a barrier when it comes to doing something different and great, कि भाई उम्र जो है वो कोई बाधा नहीं है अगर आपको कुछ अच्छा या डिफरेंट करना हो तो। Which characteristics of Valli help her achieve the wonder of visiting the town at such a tender age? उसकी कौन सी ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स थे है ना जो वल्ली को हेल्प करते हैं उसकी ड्रीम जो था उसका वो पूरा करने में इतनी छोटी सी उम्र में। So it is undeniably true that having the skill and bravery to take chances is necessary to achieve one's goal. तो ये बात को कोई डिनाई नहीं कर सकता कि आप में साहस और कॉन्फिडेंस होने की बहुत ज़रूरत है अगर आपको अपना गोल पूरा करना है तो। Valli was 8 years old. वल्ली 8 साल की थी। She didn't go outside at all. वो इससे पहले बाहर कभी नहीं गई थी। She didn't even take a bus once. इससे पहले उसने कभी बस राइड की नहीं थी। Her parents forbade her from leaving the house. उसके पेरेंट्स ने उसे साफ मना कर रखा था घर से बाहर जाने के लिए। But she summoned bravery and boarded a bus to travel. लेकिन वो जो है अपने अंदर काफ़ी सारा साहस इकट्ठा करती है और एक बस ट्रैवल करने के लिए बस में चढ़ जाती है। She relished the travel and was aware of the outer world's realities. वो अपनी जब ट्रैवलिंग करती है तो उसको ये पता होता है कि हाँ चीज़ें क्या हो सकती हैं बाहर। She was a little child yet despite that she managed to travel without difficulty because she had the guts to take chances. वो छोटी थी लेकिन उसके बावजूद भी उसने अपना गोल अचीव किया क्योंकि उसमें वो साहस था और वो इंटेलिजेंस थी। In other words, we can say that the thing or task that seems to be very hard is actually not so tough. अगर इसको हम दूसरे वर्ड्स में बोलें तो हम ये बोल सकते हैं कि जो चीज़ हमें डिफिकल्ट लग रही होती है वो शायद इतनी ज़्यादा डिफिकल्ट ना हो जितनी हमें दिखती है। We can do it with do it if we have the ability and courage to take risks. If we do not dare to take risk, we lose opportunities to get better. हमारे अंदर वो एबिलिटी और करेज होना चाहिए। अगर हम वो चीज़ नहीं लेते हैं तो हम काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिस आउट कर जाते हैं। तो आपको इस तरीके से पूरा अपना आंसर देना है। Compare Valli's journey to the city with her journey back home. Why was there a change in her mood? Valli की शहर जाते टाइम की जर्नी और वापस अपने गांव आते टाइम की जर्नी को कंपेयर करना है और उसके मूड में चेंज क्यों था दोनों टाइम में वो बताना है। या फिर क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि Valli's journey to the city is also her introduction into the mystery of life and death. Valli की ये जो जर्नी थी सिटी जाने की वो उसके लिए एक इंट्रोडक्शन था कि लाइफ और डेथ क्या होती है, इसको आपको एलेबोरेट करना है। या फिर क्वेश्चन ये आ सकता है कि why did Valli not enjoy her bus ride back home, ठीक है। या फिर ये आ सकता है कि वल्ली जो है आते वक्त की राइड अपनी इंजॉय क्यों नहीं करती है। The voyage to the city for Malli, Valli also serves as her introduction to the enigma of life and death. Valli was traveling to the city when she noticed a cow moving quickly along the middle of the road in front of the bus. She first continued to giggle while having tears in her eyes. We receive happiness and enjoyment from life. Valli admired the setting. तो वल्ली का ये जो टूर था वो उसके लिए एक क्या था, इंट्रोडक्शन भी था कि लाइफ क्या होती है, डेथ क्या होती है, ठीक है। वल्ली जो है वो शहर की तरफ जा रही होती है, जब वो देखती है कि एक काव जो है काफ़ी मतलब ऐसे दौड़ भाग रही होती है बस के सामने, तो उसको पहले तो काफ़ी हंसी आती है, इतनी हंसती है कि उसकी आंखों से आंसू आने लगते हैं। She came upon a dead cow on the road on her way home. अब जब वो वापस रिटर्न आ रही होती है तो उसको वही काव मरी हुई दिखती है। Perhaps it had been struck by a fast moving vehicle. शायद वो किसी क्योंकि वो एकदम रोड के बीच में आ रही थी बार बार, तो हो सकता है कि किसी व्हीकल ने उसे टक्कर मार दी हो। She was aware that it was the same cow that had made her life enjoyable and joyful just a short while earlier. उसको ये चीज़ रियलाइज हो जाती है कि ये वही काव है जिसने अभी थोड़ी देर पहले मुझे हंसाया था। Sadness swept over her, engulfing her. She realized the impact death have on life. ठीक है, अब उससे क्या होता है, वो काफ़ी उदास हो जाती है और उसको ये रियलाइज होता है कि डेथ का क्या इम्पैक्ट एक किसी की लाइफ पे पड़ता है। What was once a charming lovely creature had suddenly lost its allure and liveliness and looked horrifying and terrifying. जो चीज़ अभी कुछ टाइम पहले एक किसी की हंसी का कारण थी, अब उस चीज़ ने अपनी सारी शाइन और अपना लाइवलीनेस खो दी थी। Valli was plagued by the vision of the dead cow and found it difficult to enjoy the rest of her journey. Journey. तो वल्ली उस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट हो गई थी और वो अपनी बाकी की जर्नी इंजॉय नहीं कर पाई। ठीक है, इसी के साथ आज की जो क्लास है वो हम यहाँ फिनिश करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए this is Madiha Khan signing off right now. Bye bye and have a nice day.